ABPS NEWS, sach का साथी।
राजधानी Lucknow के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मुख्यालय में All India Bank Officers Confederation ने की प्रेस वार्ता।
स्केल 1 से लेकर स्केल 7 तक। दूसरी हमारी मुख्य डिमांड ये है कि हमने एक चार्टर ऑफ डिमांड सबमिट करने की प्रथा है हमेशा सैलरी रिवीजन के निगोशिएशन से पहले। हमारा निगोशिएशन, हमारी चर्चा वेतन समझौते की हमारे चार्टर ऑफ डिमांड के हिसाब से होनी चाहिए, ना कि 2% 3% कुछ भीख की तरह से होनी चाहिए। क्योंकि हमारा मानना यह है कि आईएलओ का नोटिफिकेशन प्लस गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन ये कहता है कि हमारा मिनिमम वेतन एक निश्चित फॉर्मूले के हिसाब से लागू होना चाहिए, जिसमें दो फॉर्मूले इंप्लीमेंट होते हैं। पहला फॉर्मूला है कि मिनिमम वेज बिल जो आज भी संसद में है, और दूसरा आईएलओ का नोटिफिकेशन जो उसके करस्पॉन्डिंग अधिकारियों का वेतन तय करता है, और तीसरा बैंक का गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन जो ये कहता है कि बैंक गवर्नमेंट का क्लास 1 गजेटेड ऑफिसर बैंक के जूनियर मोस्ट अधिकारी के इक्विवेलेंट है। उसके आधार पर हमारा वेतन समझौता लागू होना चाहिए, ना कि परसेंटेज टर्म।
ये वेतन समझौता है क्या, इससे आपको क्या नुकसान होगा?
एक निश्चित अंतराल के बाद बैंकों का वेतन बाकी डिपार्टमेंट की तरह भी बढ़ाने की प्रथा है, और बैंकों का चूंकि सीपीसी लागू नहीं होती, ना हम सीपीसी लागू कराना चाहते हैं, इसलिए एक अलग तरह से बैंकों की यूनियन और मैनेजमेंट के बीच में एक निगोशिएशन होता है। उस निगोशिएशन करने के लिए सरकार ने एक संस्था बनाई है जिसको इंडियन बैंक एसोसिएशन या आईबीए कहा जाता है। तो आईबीए और बाकी सारी एसोसिएशन मिलकर वेतन समझौते पर वार्ता करती है और जो उनकी समझौता होता है वो हमारे यहाँ सैलरी रिवीजन के रूप में लागू होता है।
ऐसे भी बातें आ रही थी कि मर्जर के खिलाफ भी ये हड़ताल है, ऐसा कुछ?
मर्जर हमारा एक इशू है। वैसे 26 दिसंबर को मर्जर को लेके सारे बैंकों के सारे अधिकारी और कर्मचारियों की हड़ताल अलग से है।
कुल कितने दिन बैंक बंद रहेंगे?
बैंक 21, 22, 23 को बंद रहेंगे। 24 को बैंक अपना सामान्य कार्य करेंगे। 25 तारीख को क्रिसमस की हॉलीडे है और 26 तारीख को यूएफबीयू की हड़ताल है। तो इस तरह से 24 तारीख को 3 दिन अप और 2 दिन उधर बंद रहेंगे। 24 हड़ताल एक दिन की है, 21 तारीख की है।
कुल कितने दिन की हड़ताल है आप लोग की ये?
पहले 21।
हाँ, जिसमें सबसे अच्छी बात यह थी कि पहली बार फाइनेंस मिनिस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव भी उसमें थे, लेकिन हमारे मैंडेट इशू पर और चार्टर ऑफ डिमांड पर चर्चा करने के बारे में उन्होंने कोई पॉजिटिव प्रॉमिस नहीं किया, इसलिए हम लोग हड़ताल।
ABPS news, sach का साथी।